आप देख रहे हैं Pintu Dainik News इक्कीस। तो हमारे चैनल में आपका स्वागत है और चलते हैं आज के मुख्य खास खबरों पर नजर डालते हैं। तो यही बता दें कि सैकड़ों उपभोक्ताओं के घर की कटी गई बिजली, रिचार्ज के बावजूद माइनस में बैलेंस। वहीं आलू के आर में अवैध शराब की तस्करी, गुप्त सूचना के आधार पर मद्य निषेध ने की कार्रवाई, एक ट्रक शराब के साथ दो तस्कर गिरफ्तार। सैकड़ों उपभोक्ताओं के घर की बिजली कटी, रिचार्ज के बावजूद माइनस में बैलेंस जाने से फूटा गुस्सा, विद्युत कार्यालय में लोगों ने किया हंगामा। मुजफ्फरपुर में विद्युत विभाग द्वारा लगाए गए स्मार्ट मीटर के अब सुविधा की जगह उपभोक्ता के लिए परेशानी की सबब बन गई है। एक बार फिर शहर के कई स्मार्ट मीटर उपभोक्ताओं के खाते में मौजूद रिचार्ज के बाद अचानक गायब होकर माइनस में चला गया, जिसे परेशान उपभोक्ताओं ने तिलक मैदान के विद्युत कार्यालय पहुंचकर हंगामा किया गया। रिचार्ज के रकम हुआ गायब, एक हजार से पाँच हजार तक हुआ माइनस। समझ सकते हैं कि अकाउंट में बैलेंस रहने के बावजूद भी पैसा कट के और माइनस में चला जाना। स्मार्ट मीटर के रिचार्ज के अचानक खत्म होने के सबसे अधिक शिकायत मुजफ्फरपुर के सरैयागंज इलाके से सामने आई है, जहां के सैकड़ों उपभोक्ता परेशान हो चुके हैं कि ये होगा तो होगा कैसे। इस समस्या से परेशान विद्युत उपभोक्ताओं ने कहा कि घरों में लगे मीटर बार बार खराब हो रहे हैं, नेटवर्क बार बार चला जा रहा है, जिससे लोगों को रिचार्ज भी माइनस में चला जा रहा है, जिसके घर की बिजली भी गुल हो रही है। वहीं उपभोक्ताओं की शिकायत के बाद स्मार्ट मीटर तकनीकी गड़बड़ी को दूर करने कोई पहल विद्युत विभाग नहीं कर रहा है। वहीं अगली खबर, आलू के आड़ में अवैध शराब की तस्करी, गुप्त सूचना पर मद्य निषेध ने की कार्रवाई, एक ट्रक शराब के साथ दो तस्कर हुए गिरफ्तार। बिहार के विद्युत मद्य निषेध इकाई के विद्युत टीम ने छापेमारी में एक बार फिर विदेशी शराब के बड़ी खेप पकड़ी गई है, जहां आलू के बोरियों के आड़ में रहे विदेशी शराब को गोबर धंधे की भंडाफोड़ हुआ है। इस शराब के तस्करी के खेल में शामिल दो लोगों को भी मद्य निषेध ने ये विभाग ने आपको धर दबोचा है। पूरा मामला मुजफ्फरपुर जिले के कुढ़नी थाना क्षेत्र का है, जहां जिले में हो रहे शराब कारोबारी की सूचना मिलने के बाद देर शाम बिहार पुलिस के मद्य निषेध इकाई स्पेशल टीम ने स्थानीय पुलिस को सहयोग से पीछा कर यू पी नंबर वाले ट्रक इतना एन एच पर सतहत्तर पर पकड़ा गया।